आज हमने करोना के 2930 मामले सामने आई जबकि 64 मरीजों की मौत हो गई वहीं 8174 मरीजों ठीक भी हुए हैं तो तराखंड की हेल्थ बुल्टिन के अनुसाथ दहरादुन जिले में 610 हरदवार में 465 टीरी में 281 पॉड़िगरवार में 297 नैनी ताल में 256 अलमोडा में 221 उदमसी नगर में 133 चमोली में 160 रुदप्रियाग में 131 पिथोड़ागर म एक सो बारत चमपावत में 89 पिथोड़ागर जिले में 40 संकेद मिले वहीं 24 गंटे में 64 क्रोणा मरीजों ने इलाज के दोड़ां दम दोड़ दिया वहीं डैरादुन हरदवा नैनताल पिथोड़ागर जिले में विभिन अस्पतालों ने कई दिन पहले हुई कुल 70 क्रोण इलाज में अलोपेथी दवाओं के इस्तमाल पर रामदेव के एक वाइरल वीडियो पर इंडियन मेडिकल एसोसियेशन यानि आई-एम में भड़क गया केंद्रिय स्वास मंतरी को पत्र लिखर आई-एम में ने कहा कि या तो आधोने की चिकिस्ता से वाओं को भंक करे या मिनट उनिस सेकेंड का एक अथिक वीडियो सोसल मीडिया पर वाइरल हो रहा है इसमें रामदेव साथकों के सामने अपने मुबाइल पर मैसेज पढ़ते हुए दिख रहे हैं इसमें वह कह रहे हैं कि एलोपेथी की सभी दवाएं फेल हो गई हैं बुखार तक की दवा काम नहीं कर रही है लाखों करोना मरेजों की मौत अलोपेथी दवा खाने से हुई वीडियो के सोसल मीडिया पर वारल होने के बाद सनीवार सुबा आईमे के केंदरी स्वास्त मंत्री डॉक्टर हर्स वर्दन को पत्र भेज कर कहा कि या तो वीडियो में लगाए गए आरोपो को सुईकार कर आधोनिक ची किस्सा सेवाओं को भंग करें या फिर राम देव के खिलाब मामारी एक्ट के तहट मुकदमा दर्ज कराएं आईमे ने चेतावनी दिकी कोई कारवाई ना होने पर वो कानूनी कारवाई करने पर मजबूर होंगे उत्राखन सरकार के तीन एहम कॉविट से माता पिता खो चुके बच्चों को हर महीने मिलेंगे तीन हजार रुपे तो मुख्यमत दिरसी रावाद ने कॉविट से माता पिता खो चुके बच्चों के लिए वासल योजना की घुशना की है योजना के तहर इन बच्चों के 21 साल का होने तक तीन हजार रुपे महीना बरण पोस्टन बत्ता सिक्षा एवं रोजगार के लिए परसिछन की वश्ता करेगी इसके अलावा राजे सरकार की नोकरियों में ऐसे बच्चों को 5.36 आगशन दिया जाएगा किसानों से सरकारी रिड की वसूली पर रोक तो क्रोना महामारी के चलते सरकार ने किसानों से रिड वसूली पर रोक लगा दी है किर्सिए वं उद्यान मंति सुबो दुनियाल ने इस संबंद में विभाग को आदेश जारी कर दिया है पर देश में ब्लेक फंगस महामारी घोसित तो पर देश सरकार ने ब्लेक फंगस को महामारी घोसित कर दिया है सनिवार को सासन ने इसके दिसूचना जारी कर दी ब्लेक फंगस के मरीजों की संख्या लगातर बढ़ती जा रही है अब तक 5 मरीजों की मौत हो चुकी है अब तक 7 मरीजों की मौत पर देश में Black fungus संकरम Faculty के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं अब तक Black fungus से कुल 55 मरीज मिले हैं इनने 7 मरीजों की मौत हो चुकी है दैरादुन जिले में पांच मरीजों में ब्लैक फंगस की पुष्टी हुई जबकि 6 संदिग्द मरीज है एक मरीज की मौत हुई है छोटी आथ तक पहुचा ब्लैक फंगस इस्ट्रोइड ना लेने वाले भी संक्रमीत तो क्रोना मामारी से उबर रहे लोगों को अब ब्लैक फंगस परसान कर रहा है आँख नाक और सीर के अलावा ब्लैक फंगस का असर छोटी आथ तक हो रहा है डॉक्टरों ने कहा कि इस्ट्रोइड ना लेने वालों को भी या संक्रमन हो सकता है पहले कहा जा रहा था कि ज़्यादा इस्ट्रोइड लेने वाले ही इसके सिकार हो रहे हैं दिल्ली के सर गंगा राम अस्पताल ने सनिवार को ब्लैक फंगस से पीड़ी दो दुरलब मरेज्यों के बारे में जानकारी दी निचली अदालतों में एक से छे जून तक सिविल कारे इस्थगीत रहेंगे तो हाई कोट ने राजे की निचली अदालतों में कुछ इस्थानों को छोड़ करके एक से छे जून तक सिविल कारे इस्थगीत करने के आदेश दिये हैं बारवी बोल्ड पर फैसला आज परमुग विश्यों की परिक्षाए संबवत सी समेथ परदेश सिक्षा बोल्ड की बारवी वाप पेसिवर पाठे करमों की परविश परिक लोगों से भी इस पर सुझाव मांगे गए हैं बच्चों में करोना के मावुज लगान मगर इन से फैल सकता है संक्रमन तो किन बहुत कम हैं अस्पटाल में भरती होने वाले मरीजों में 3-4 परसर बच्चे होते हैं सिर्ण अगर से खबार एक घर की मरमत की गुहार लगा जैसे ही लोटी, मौद, जप्ती तो ग्राम परधान से आदे घंटे पहले जरजर घर की मरमत करने की मांग करने गई बुजुर्ग महिला लोटी तो उसी घर में वह जिन्दा दफन हो गई दरसल बारीस की भीगी मकान की दिवारे धूप निकलने के बाद भरबरा कर गिर गई घर्टना सनीवार अपरान करीब तीन बजे किरती नगर तैसिल के मलेथा गाउं की है मलेथा गाह में एक जरजर मकान में डहने से 70 वर्षिय रोशनी देवी की दबने से मौत हो गई उत्राखन में बलेक फंगस के इलाज के इंजेक्शन खतम तो राज्य सरकार ने सुकरवार को बलेक फंगस को बेसक महामारी गोसित कर दी है लेकिन राज्य में इस महामारी के इलाज के लिए इंजेक्शन का संकट खड़ा हो गया के सरकार ने राज्य को केवल 50 इंजेक्शन भेजे थे जिने गड़वार और कुमाओ भेज दिया गया इस बीच राज्य में व्लेक फंगर रोगियों के संक्या लगातर बढ़ रही है कोरोना के 30 लहर की तैयारी धरातल पर दिखे तो मुख्यमंत रसी रावात ने अधिकारियों को कोरोना के 30 लहर से निपटने के लिए पहले से अधिक पुख्ता तैयारी करने और इसे धरातल पर उतारने के निर्देश दिया है उन्होंने का कि जिला वो ब्लॉक इस तर पर बच्चों की मैपिंग की जाए यूपी में करोना कर्फियों 31 मही तक बढ़ा तो करोना संक्रमान की चैन को पूरी तरह से तोड़ने के लिए योगी सरकार ने करोना कर्फियों को 31 मही तक फिर से बढ़ा दिया है तूफान यास के चलते बंगाल और उडिसा में हाई अलट तो तोकते के बाद अब चक्रवाती तुफान यास की खत्रे को देखते हुए बंगाल और उडिसा में हाई अलट जारी क्या है इसे देखते हुए उतर रेलवे ने दिल्ली की पंदर टेने रद कर दिया है यह सभी टेन 24 से 27 माई के बीच अलग-अलग तारीक को रद की गई ह लाल डांग में हाथी ने महिला समय दो लोगों को माड डाला तो लाल डांग के नया गाहों में सनिवार साम को महिला समय दो लोगों को हाथी ने हमला कर दिया अस्पताल ले जाते समय दोनों ने दम तोड दिया C.M. के सलाकार पर आपने उठाए सवाल तो आम आदी पार्टी ने रिटायर I.F.S. अफसर डॉक्टर R.B.S. रावत को मुख्यमंदी का सलाकार बनाए जाने पर सवाल उठाएं उनका आरोप है कि रावत के उत्राखंड अदी सेवा चैन आयोग के अध्यक्च पद पर रहने के दोरान ग्राम पंचायर विकास सदिकारी भरती में घोटाला हुआ था इस मामले की जाँच अब तक पूरी तरह से नहीं हो पाई है इसलिए जाँच लंबित होने की वज़ा से रावत को मौजूदा सरकार में एहम जिमिदारी देना ठीक नहीं है आपके परवक्ता संजय भट के मुताविक वर्जदोरा सोला में भरती गोटाला सामने आने के बाद आरबियस रावत को अपने पद से स्थीपा देना पड़ा था इस मामले में जाँच अब तक पूरी नहीं हो सकी है आपके परवक्ता ने आसंका जताई की आरबियस रावत मुख्यमंत्री के परमुख सलाकार होने के नाते विजिलेंस जाच को परभावित कर सकते हैं कॉविट खत्रा टलने के बाद होगी भरती तो डीजीपी असोप कुमार ने सनिवार को फेसबुक लाइब किया उन्होंने कहा कि कॉविट के कारण मौजुदा दोर में पुलीस की भरती संभाव नहीं हो पा रही है हाला समाने होने पर सिपाही वर दरोगा के पदों पर भरती होगी इस दोरान कई सवालों का जवाब देते हुए डीजीपी ने बिरुजगारों से संयम बनाय रखने को भी कहा डैराद उनके 22 अस्पतालों पर होगी कारवाई तो इस पेसल टाश्पोर्स और दोन पुलीस ने वाइस कोविड और नौन कोविड नीजी अस्पतालों के खिलाब कारवाई के लिए रिपोर्ट मुख्या चिकिसा अदिकारी को भेजी है जांचे पाया गया कि उक्त अस्पतालों में अधिकांस ने साथन से जारी रेट ले चस्पा नहीं की जबकि कई मरीजों को कोविड रिपोर्ट ना देकर करोना का उपचार किया ब्लैक फंगस के इंजेक्शन ना मिलने पर हंगामा तो ब्लैक फंगस के मरीजों को दैरा दुन में ब्लैक फंगस का इंजेक्शन नहीं मिल पा रहा है सनिवार को विविन अस्पतालों में बड़ी संख्या में लोग इंजेक् की दवा प्राइबिट अस्पतालों को नहीं दी जाएगी दून में एक दिन में संगरमितों से च्छे गुना मरीश ठीक हुए तो देरा दून में संगरमितों के मामले में लगातार कमी दर्ज की जा रही है इससे काफी रहात मिल रही है जिले में सनिवार को एक दिन में 610 न नहीं रहे बाइस दिन संगर्स के बावजूद करोना से हारी मेधावनी तो 34 वर्षिय मेधावनी अगरवाल बाइस दिन तक जीवन और मौत की लड़ाई लड़ने के बाद आखिरकार जिनिगी की जंग हार गई मेधावनी को बचाने के लिए सहर की कुछ स्वयम सेवी संस ने से इंकार कर दिया तो इन वोलिंट्रियों ने बैदराबाद में रहने वाले उनके चाचा और मुंबई में रहने वाले मौसी से एनोसी भीजने को कहा लेकिन ये भी नहीं हो पाया मेधावनी का देर साम राइपूर कॉविट घाट पर अंतिम संसकार किया गया मदद से वंचित न राज जाए हजारों सरमिक तो सरकार सरमिकों को रासन कीट देने की तयारी कर रही है लेकिन हजारों सरमिक सरकार की मदद से वंचित हो सकते हैं परदेश में करीब साड़े तीन लाग सरमिक पंजिकरित हैं इन में करीब पचास हजार से अधिक सरमिकों क के सरमिक कार्ड रेविनिल नहीं हूपाए कई दफा सर्मिकों ने श्रम विभाग के दफ्तरों के चकर काटे लेकिन अफसरों ने उनको नियमों का पार्ट पढ़ा कर वापस लुटा दिया ऐसे में सर्मिकों को चिंदा सता रही है कि क्या सरकार की मदद उनको मिल पाएगी छोकरी नई 6 साल की बेटी आम की लाई पेटी तो NCRT की पहली कच्छा की किताब की 6 साल की छोकरी भरकर लाई टोकरी कविता पर उठे बिवाद के बीज उत्राखंड के सिच्छक कमलेस जोसी नेवी बिकल्प के रूप में नई कविता रची है NCRT की या कविता इन दीनों राष्टे इस्तर पर चर्चा में है नयव तसिल्दार के रिक्त पदों पर न्युक्ति दे सरकार तो उत्राखंड भूलेक संवरगिय करमचारी महसंग ने गड़वाल और कुमाओ आयूत को पत बेजाय का कि पर देश में कई जगर नय तसिल्दार के पद रिक्त है मांग कि जल्द ही रिक्त पदों के सापेक्च अस्थाई इस्थानापन कर्वियों की निक्ति की जाए पुलीस को असलील वीडियो भेजने वाला गिरफतार तो सेरकोत वाली पुलीस ने कंटोर्ड रूम में सरकारी नमबर पर असलील फोटो और वीडियो भेजने के मामले में एक यूअक को हरियाना से गिरफतार किया है हाजरी मासी परिशा के नमबर तै करेंगे हाई स्कूल का रिजट तो कुरोना संक्मर की वज़ा से रद हुई हाई स्कूल की बोल्ड परिशाओं के चात्रों का पांच प्रमुकमानकों के अधार पर आंकलन करते हुए अगली कक्षा के लिए पास किया जाएगा चात्रों के नवी कक्षा से लेकर के अब तक के परदर्सन पर उनके नमबर तै की जाएंगे दर्दनाग गदर पूर में पती ने पतनी को माड डाला तो परिवारी कलास से हुए बिवाद के बाद पती ने पतनी के सिर पर वज़ंदार हतियार से वार कर दिये इससे महिला की मौके पर ह की मौथ हो गई आरोपी फरार हो गया पुलिस ने तीन घंटे बाद उसे दबोश लिया ने ताल से ख़वार आये करोना से मा बेटी के बाद बेटे ने भी तोड़ा दम तो चीना हाउस इस तीद एक परिवार के लिए करोना काल बन कर आया करोना के चलते तीन दिन में परि हरीस रावत के सुझाव कॉंग्रेस के लिए सबक तो भाजपा के परदेश अध्यक्षी मदन कौसिक ने का कि पूरु सियम और कॉंग्रेस के वरिष नेता हरीस रावत के सुझाव हमेशा सकरात्मक होते हैं लेकिन उनकी नसीयत को कॉंग्रेस अमल नहीं लेती कॉंग्रेस न पढ़ने की कर ले पूरी तैयारी तो मुख्यवांतिरसी रावात ने मानसून सीजन के मदिदर अधिकारियों को आपदा से ने पढ़ने के लिए सभी तैयारी करने के निरीज दिये हैं अरद्वार के लाड़ डंग से खबर रही है जंगल में हाथी ने महिला और बुजूर को कुचल करके माँ डाला लंगासू में बोल्डर गिरने से दसा बजना थाई वे तो चार घंटे तक लगा राजाम दूद अगबार सबजी के वान भी फसे रहे भगवानपूर से खबर रही है बाइक सवार यूकोन ने की मेकेनिकल के घर पर फाइरिंग तो बाइक सवार एक दरजन से अधिक यूकोन ने एक बाइक मेकेनिकल के घर पर तमंचे से तावरत और फाइरिंग कर दी इससे ग्रामीड में देसत फैल गई तनकपूर तवागाट एनेच पर आया मलवा वान फसे तो तनकपूर तवागाट एनेच पर चुपकोट बेंड के पास भारी मलवा आने से सड़के बंद हो गई सदपूलिस से खबा रहिए मायला पर गुलदार ने किया हमला तो चवटा खालता है सिल के पोकरड़ा ब्लॉग के ग्राम सुंदरई की खेट में घांस काट रही मायला पर गुलदार ने हमला कर गैल कर दिया राजदानी दून में ब्लड बैंक पर मंदराने लगा खून का संकर्ट तो कुरोन संकमन के बढ़ते प्रकोप के चलते ब्लड बैंक में नई होरा स्वेचिक रगदान आज हर्दवार से दूर पहुचेगा 20 यूनित रग्त ब्लेक फंगर से निपढ़ने के लिए टीम गठित दून मेडिकल, कॉलेज, कितर रोग, दंत रोग, नियूरो सरजन, एनेस्थीसिया समेथ कई विशेश्चा के सामिल हैं हिमारेन अस्पताल में दो की मौत हो गई, तो हिमारेन अस्पताल जॉली ग्रांट में ब्लेक फंगर से दो मरीजों की मौत हो गई मास्क ठीक से ना पहना तो एक हजार रुपे तक का जुर्माना, तो मास्क को ठुड़ी पर पहनने वालों की अब खेर नहीं है मास्क ठीक से ना पहनने वालों पर जुर्माना रासी बढ़ाई गई है अब उन्हें एक हजार रुपे तक का जुर्माना भरना पढ़ सकता है रिक्त पदो पर भरती शुरू करने की मांग तो सेवा ने वली एवं रिक्त पदो पर भरती प्रक्रिया शुरू करने की मांग को लेकर कि डिग्री धारी लेब टेगनिशियन ने सनीवार को मंत्रियों और बिधायकों से मुलकात की नगर निगम तुरंत जारी करेगा मिर्तु प्रमान पत्तो देरी पर मेयर ने जताई नराजगी अतिरिक्त काउंटर खोलने के नुर्दिश दिये हैं जैवी विता पर मंदा रहे खत्रे पर जताई चिंता तो अंतराष्टी जैवी विता दिवास पर यू कास्ट की ओर से वर्चुल सेमिनार का विजन किया गया बात करते हैं जो अपरेट को लेकर की डॉक्टर के पदों पर अभी करें आवेदन तो 96 पदों पर भरती निकली हुए जिसके लिए उप्सेल विश्ट पर जाकर के 27 मही तक आवेदन कर सकते हैं वही नैसल थर्मार पावर कोर्परेसनल इंटेड एंटी पी सी में 200 सी पदों पर भरती निकली हुए है जिसके लिए 10 जून तक आवेदन कर सकते हैं इस्टाप नर्स साहित कई पदों पर भरती निकली हुए जिसके लिए उप्सेल विश्ट पर जाकर के 28 जून तक आवेदन कर सकते हैं नोकरी दिलाने के नाम पर 6 लाख ठगे आरोपी मैला की खिलाब मुकदमा दर्च किया गया है ट्रास्फार्मर लगवाने के लिए मंत्री को करना पड़ा हच्छे उसिपूरे के काटल गाउं में 21 दिन में फकर ट्रास्फार्मर राष्ट्य गंगोत्री हाइवे पर चलती बाइक में लगी आग तो गंगोत्री हाइवे पर वीरपूर डुंगा के समीब सेनी में सनिवार को एक चलती बाइक में आग लग गई बाइक सवार ने भाग कर अपनी जान बचाई यमनोत्री हाइवे नई खुलने से कई गाओं का संपर कड़ गया है दूत्य केदार भगवान मद महिस्तार की डोली वाहन से होते हुई रासी के लिए रवाना हो गई है गड़वाल से ख़वर आई है 96 संकरमित मिले और चार की मौत हो गई तो गड़वाल की बिविनिस्तानों पर की गई जाच मरने वाले स्रीन अगरवा पौड़ी में भरती थे बात करता हर्दवार की ख़वरों की तो रेमडी सिवीर के इंजेक्शन लगाने के खीच रहे फोटो तो करोना काल में रेमडी सिवीर इंजेक्शन की मारा मारी के बाद अब और सदी विवाग की पहल पर अस्पताल मनमानी नहीं कर पाएंगे भरती मरीजों को यदि रेमडी सिवीर इंजेक्शन लगाया जाएगा तो उसकी फोटो खीची जाएगी और उसको मरीज की फाइल में लगानी होगी करोना चार महीने में किवल 22 फीसद वैक्शिनेशन तो जन्पद में टीके की डोज नहीं होने पर 143 सेंटों पर लगे ताले जंगल में हाथी ने महीला और बुजर को कुटल कर मार डाला तो लैंज डाउन वन पर भाग के लाल डांग रेंज की जंगल के पास की घटना वीडियो के साथ अब आवाज भी होगी रिकॉर्ड सभी ठानों और कोत्वाली के कैमरों में लगाया जा रहा है वायस रिकॉर्डिंग सिस्टम किसी को भूका नहीं सोने देंगे रविंद्र पूरी तो गरीबों और जरुदमंदों के लिए सुरू हुई अनपूना सिवा ब्यापारियों को पैकेज दे सरकार तो भाजपा पर्दिस अद्यक्ज मदन कौसिक और रानिपूर बिधाय को सौपा ग्यापन दूसकरम के यजच का खारिज तो रोशना बात से खबर है नावाली को बैला फुचला कर ले जाने फरजी काँज़ात तैयार कर साधी कर दूसकरम करने के मामले में आरोपी की जमानत प्रातना पत्र विसेश नियाले पौकسो नियादीस अंजली नोनयाल में खारिज कर दी है बात करता है हल्दवान नेंताल की ख़वरों की लाल कौंसे ख़वर है यह गोला नदी में नहाने गई युवक की डूबने से मौत हो गई तो गोला नदी में नहाने आए च्छे यूकों में से एक की डूबने में डूबने से मौत हो गई सभी युवक रुदरपूर से यह सवार कमल सनवाल पर तेंदवें ने हमला कर दिया जिससे वो घैल हो गए हल्दवाने से ख़बर है ये जज समेत तीन वकीलों की करोना ने ली जान तो करोना संगमला की चलते एक जज और तीन अधिवक्ताओं की मौत हो चुकी है थाना ध्यक्षे ने टीम के साथ पीपी किट पहन कर बिड़दा का किया अंदिम संसकार साथानी बरतिये कौविड कर्फ्यू में सक्री है साइवर ठग तो कौविड कर्फ्यू में साइवर ठग सक्री है सतरकता बरतनी जरूरी है प्राइबिट स्कूलों में पहले से होगी गर्मी की चुटियां तो पबलिक स्कूल एस तो टनकपूर पितोरा गड़ आश्राज मार्ग पर लगाता दूसरे दिन सनिवार को भी पईये थमे रहे 18 गंटे बाद खुला टनकपूर तवागाट एनेच तवाई के निसान छोड़ गया सारदा का उफान तो कई मजदूरों के आशियाने जमी दोस हो गए तीन डंपर और एक सक्तिमान ट्रक छतिगरस्थ हो गया भारी बारिस से केलास मानसुर और यात्रा मार्ग बंद हो गया है तो तीन दीन लगातार हुई बारिस के कान दार्मा घाटी में दर गाओं से दुम्तू तक सड़क पर कई जगा बोल्डर आने से सड़क बंद हो गए है जॉल जी भी मुंच्छारी सड़क पर खत्रे की जद में आया वैली ब्रीज चंपावत से खबर है कंटिर में जोन में सेंपलिंग बढ़ाने के निरदेश्ट मुख्यमंत रसिंग रावत ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से समिछागी वह है खबर है चंपावत से संकरिन वैला के अंतिम संस्कार में नोग जोग तो दिवराडी बैंड के पास सब लाने से भड़के ग्रामीन कल से प्रस्तावित रिटा साहिब का नामी जोड मेला अब नहीं होगा वह है खबरे चंपाव से 20 मैलाओं का समू कर रहा अध्रक की खेती तो सैकारता विवाग के सायोग से स्वाला में लगा जाएगा 60 कुंटल अध्रक मापुणा गे धा में 24 सेवा ठप हो गई है बात कर तो दमसिन अगर की खबरों की तो करोना संक में तो को आईशमान कार्ड का नहीं मिल रहा लाव तो जिले में 6,53,000 लोग के पास है आईशमान कार्ड 18 प्लस को वैक्सिन के लिए सितार गंज में खुला ऑक्सिन बैंग मरीजों को रहा तो मरीजों को मिलेगी होम डिलिवरी की सुधा वहीं रूदरपूर से खबार है ये 558 लोगों ने करोना से जंग जीती खुन से सने हाथ और ठाने पहुंची हात्यारा तो अपनी पत्नी की निरसंग हत्या करते समय जहूर से जरा भी हाथ नहीं कापे कुलाडी और डंडे से पत्नी की हत्या करने के बाद वह घर से 40 मीटर दूर ठाने में पहुंचा रासन नम मिलने से बेहाल हुए वह भोगता तो काड ओनलाइन कराने के आदेश ने बढ़ाई रासन काड धार को की वरसानी रोडवेज कर्मचारियों को चार माँ से वेतन नहीं मिला है वही खबार है कासी पूर से डैम में उतराता मिला तीन दिन पहले लापता युवा का साओ तो तीन दिन पहले लापता युवा का साओ धड़ियाल रामपूर के रजपूरा डैम में उतराता मिला रामपूर पूलीस ने साओ पोस्ट मानम के लिए भेज दिया है वही खबार है यह रुदरपूर से मेडिकल इस्टोर से दवा चोरी कर रहा बदमास पकड़ा गया